सो ऑलराइट गाइस, तो कल का वीडियो में मैंने अगर ट्यूटोरियल नंबर टू नहीं देखा है आपने, फायरबेस का ट्यूटोरियल नंबर टू अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिएगा। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा प्लेलिस्ट का भी और ट्यूटोरियल टू का भी, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। कल हमने एक Splash Screen क्रिएट किया था विद एनिमेशन। जी हाँ गाइस, अट्रैक्टिव एनिमेशन के साथ। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं ओपन करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं अट्रैक्टिव एनिमेशन आपको देखने को मिल रहा होगा और यहाँ पे हम जो है ए, कुछ भी अभी शो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अट्रैक्टिव एनिमेशन के साथ यहाँ पे अभी कुछ नहीं शो हो रहा है, ये हमने इतना क्रिएट किया था। अब यहाँ पे इसका वर्जन मैं आपको दिखाता हूँ कि ये हम लेटेस्ट वर्जन पे वर्क कर रहे हैं, मतलब एपीआई लेवल जो है थर्टी थ्री पे वर्क कर रहे हैं। अगर आप इसे प्ले स्टोर में पब्लिश करते हैं तो वो जो है लेटेस्ट वर्जन है और साथ में एच डी के वर्जन थर्टी थ्री एंड्रॉयड थर्टीन पे ये जो है वर्क कर रहे हैं। चलिए मैं आपको इसे शो करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया एक एप्लीकेशन में, जिसमें देख सकते हैं एपीआई लेवल। तो देख सकते हैं एंड्रॉयड थर्टीन पे काम कर रहा है हमारा ये एप्लीकेशन। और इसे अगर आप ओपन करेंगे यहाँ पे तो डायरेक्टली, सॉरी गाइस, यहाँ से नहीं, यहाँ से ऊपर में क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। ये देख सकते हैं खुल गया। तो इस तरह से, ठीक है। तो चलिए मैं गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आप पूरे ट्यूटोरियल्स को देखते हैं तो एक बढ़िया सा आपको नॉलेज हो जाएगा और साथ में फायरबेस का भी इस्तेमाल करके एप्लीकेशन बना पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। हालांकि यहाँ पे मैं जानता हूँ बहुत लोग जो है ये जानते हैं, ऑलरेडी जानते हैं, उनको नॉलेज है, बट इसलिए मैं बता रहा हूँ यहाँ पे बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप मिस करेंगे। आपको लगता है कि आप जानते हैं, लेकिन आपको इसमें से बहुत सारे चीज़ हैं जो आप नहीं जानते होंगे। तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि क्या सीखें क्या नहीं सीखें, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम इतना तक हमने कंप्लीट किया था। आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप यहाँ पे आइकन जो है, इसका आइकन जो है कैसे डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम आइकन डिज़ाइन करेंगे सेम Splash Screen से, यही Splash Screen रहेगा हमारा और इस पे हम जो है आइकन जो है डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। तो इस Splash Screen में हम आइकन जो है डिज़ाइन करेंगे। तो आइकन डिज़ाइन करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले उसी लोटी एनिमेशन को हम जो है आप चाहें तो यहाँ से स्क्रीनशॉट रख सकते हैं इसको। तो चलिए हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं इसका गाइस, और फिर मैं आपको बताता हूँ। तो तो गाइस देख सकते हैं हमारा ये स्क्रीनशॉट हमने इसी आइकन को ले लिया है और हम इसी आए लोटी एनिमेशन से हम जो है आइकन डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। कैसे करेंगे, सबसे पहले पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। तो गाइस यहाँ पे ये देख सकते हैं पिक्सल लैब एप्लीकेशन। अगर आपको पिक्सल लैब के बारे में नहीं पता तो मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियो बना रखा है, मेरे डेवलपर्स हैं सारे, पता होगा, नहीं पता तो प्ले स्टोर में जाके आप पिक्सल लैब सर्च करेंगे तो आपको आ जाएगा, आप सर्च करके डायरेक्टली डाउनलोड कर पाएंगे। ये हालांकि ये मॉडल वर्जन है तो ये अलग जो है ये आपको इस तरह से दिखने को मिल रहा है, लेकिन आपका में जो है कुछ और रहेगा डिजाइनिंग, ठीक है। तो ये मैं आपको पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले नीचे में क्लिक करेंगे इस पॉइंट पे, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि एक इस तरह से हम जो है इस पर क्लिक करेंगे ट्रांसपेरेंट पे, और हम यहाँ पे ए पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इस ए पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सॉरी यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे बीच वाले पे, और यहाँ पे इंपोर्ट करके आपको एक देखने को मिलेगा, तो इस इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा जो अभी स्क्रीनशॉट हमने लिया था, चलिए मैंने स्क्रीनशॉट जो लिया था वो हम जो है यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। तो स्क्रीनशॉट हमारा कहाँ गया, हम्म, ये रहा स्क्रीनशॉट। तो हम जो है स्क्रीनशॉट हमने जो लिया था उसी को हम आइकन बनाएंगे गाइस, एक प्रोफेशनल अच्छा आइकन हम उसी स्क्रीनशॉट को हम बनाएंगे और वही मैं जो है यहाँ पे यूज करने वाला हूँ, साथ में मैं दिखाने वाला हूँ गाइस। यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं स्क्रीनशॉट, सबसे नीचे होगा, एक मिनट में ले चल। तो देख सकते हैं मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। अब आपको करना क्या होगा, सिंपल से देख सकते हैं रेशियो है वन इस टू वन का, तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और इसे डायरेक्टली जो है यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद क्रॉप पे क्लिक करके और भी हम इसको नज़दीक कर लेंगे थोड़ा सा, ठीक है, इस तरह से, इस तरह से गाइस फिर से नज़दीक कर लेंगे हम थोड़ा सा, ठीक है, इस तरह से हम नज़दीक कर लेंगे। और इसे नज़दीक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलेगा रिलेटिव करके, रिलेटिव साइज करके, तो हम इस पर हंड्रेड कर देंगे टॉप और बॉटम, ये हंड्रेड हो गया। ये थोड़ा सा स्क्रीनशॉट हमारा सही नहीं था इसलिए सही नहीं आया, कोई बात नहीं। और रिलेटिव पोजीशन पे दोनों को टिक कर देंगे, ये दोनों को एक बार और टिक मार देंगे, ठीक है। चलिए हम इसे एक्सपोर्ट कर लेते हैं हाई क्वालिटी में यहाँ पे, ठीक है, इस तरह से। गाइस यहाँ पे एक्सपोर्ट होने के बाद हम क्या करेंगे कि सिंपल सा इसे हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। इसे डिलीट करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक शेप पे क्लिक करेंगे। इस शेप पे क्लिक करने के बाद इसको हम साइड में रखेंगे और इसे हम बड़ा कर लेंगे, ठीक है। और इसका जो है रेडियस में हम ट्वेंटी कर देंगे, ठीक है। और ये करने के बाद हम जो है सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टेक्सचर, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जो है अभी हमने जो सेव किया था वही इमेजेस को हम जो है यहाँ पे पिक्सल लैब में जाके और हम जो है ठीक ये जो इंपोर्ट करेंगे, ठीक है।
चलिए हमने जो अभी क्रिएट किया था, डिज़ाइन किया था, ये मेरा सबसे नीचे होगा गाइस, ये कुछ और सेलेक्ट हो गया। चलिए मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको सेलेक्ट करना है जो आपने अभी सेव किया है। तो देख सकते हैं मैंने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे टिक कर देंगे, ठीक है। टिक कर देंगे तो यहाँ पे आइकन जो है हमारा क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पे आइकन क्रिएट होने के बाद ऊपर में थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे सिंपल सा, और इस थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद इसे हम सेव कर देंगे। इस तरह से हमारा जो आइकन भी है, एक आइकन भी क्रिएट हो गया है सक्सेसफुली। तो जिस तरह से एनिमेशन अगर आप क्रिएट कर रहे हैं सेम टाइप से सेम टाइप से आपको जो है आइकन भी क्रिएट कर लेना। अब यहाँ पे हम जाएंगे SketchWare Pro में, इसे हम कट कर लेते हैं और हम क्या करेंगे, इस, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जो है सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इस सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम जो है चेंज आइकन कर देंगे यहाँ पे जो हमने अभी सेव किया है। तो ये हमारा जो है शो हो गया, ठीक है। और इसे हम जो है सेव कर लेंगे। अब हमारा आइकन तो शो हो गया, अब आइकन हमने सेव कर लिया, आइकन भी क्रिएट कर लिया। अब आएंगे मेन टॉपिक पर। अब हम जो है डिज़ाइन करेंगे गाइस, यहाँ पे डिज़ाइन करेंगे सिंपल सा फायरबेस का login ऑथेंटिकेशन सिस्टम, मतलब ऑथेंटिकेट करने के लिए, login करने के लिए हम पेज डिज़ाइन करेंगे। आप अपने हिसाब से पेज जो है डिज़ाइन कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको यहाँ पे नॉर्मल सा डिज़ाइनिंग करके दिखाऊंगा गाइस, सॉरी गाइस, वो नॉर्मल सा डिज़ाइनिंग करके दिखाऊंगा और आप जो है एडवांस में डिज़ाइनिंग करके जो है सेम मेथड इस्तेमाल करके आप जो है आ, वो यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पे जो है मेन एक्टिविटी में तो ठीक है, अभी यहाँ पे एक एक्टिविटी क्रिएट करेंगे और सबसे पहले हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके और यहाँ पे हम login करके एक login करके हम पेज जो है डिज़ाइन करेंगे, login, ठीक है, इसका नेम देंगे, ठीक है। और यहाँ पे login करके हम डिज़ाइन करने के बाद यहाँ पे इसको हम बोथ करेंगे और इसको हम अब हाइड नहीं करेंगे गाइस, ये सिर्फ बोथ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। क्योंकि हम जो है यहाँ पे अन, यहाँ पे देख सकते हैं अनस्पेसिफाइड अगर नहीं सेलेक्ट रहने देंगे तो यहाँ पे हो सकता है कीबोर्ड नहीं शो, विजिबल करेंगे तो ऑटोमेटिक कीबोर्ड शो हो जाएगा। अभी वो सब कुछ नहीं करेंगे, सेम आपको देख लेना है और login पेज ऐड कर लेना है। अब यहाँ पे हम इसमें जाएंगे और इसमें हम डिज़ाइन करेंगे कि हमारा कैसा जो है login पेज रहेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक नॉर्मल सा डिज़ाइनिंग हम करेंगे। यहाँ पे एक लीनियर व्यू को लाएंगे, इसका भी विड्थ मैच पेरेंट कर देंगे और इसको हम gravity center horizontal center vertical कर देंगे, ठीक है। ये करने के बाद जो है हम इसे सेव कर देंगे गाइस यहाँ पे।
यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले हमें login करने के लिए यूज़र नेम चाहिए होगा, तो हम एक ये ले आते हैं, थ्री ले आते हैं, वन टू थ्री इस तरह से, और एक और ले आते हैं, फोर ले आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम एक बटन ले लेंगे गाइस। चलिए एक बटन ले लेता हूँ मैं, ये बटन। तो सबसे पहले क्या होगा कि हमारा एडिट टेक्स्ट ले लेंगे ऊपर में, दूसरा में एडिट टेक्स्ट और तीसरा में एडिट टेक्स्ट, ठीक है। नहीं, दो ही रहने देते हैं, ठीक है। उसके बाद एक डिलीट और कर देते हैं। हाँ, आप देख सकते हैं कि हम सबसे पहले इसका जो है एडिट टेक्स्ट को हम क्या करेंगे, इसका विड्थ मैच पेरेंट और इसका भी विड्थ मैच पेरेंट, और ये login बटन का हम कर देते हैं login, login करके इसका नेम दे देते हैं इस तरह से, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे एक ये दो टेक्स्ट व्यू ले लेते हैं और इस लीनियर का जो है gravity centre horizontal centre vertical कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद पहला का हम क्या कर देते हैं, ईमेल आईडी करके हम इसका जो है प्रॉपर्टीज में आपको लास्ट में दिखेगा। सबसे पहले हम इसका एडिट टेक्स्ट की जगह हम कर देते हैं ईमेल, एक minute, edit text ED ID change कर रहे हैं गाइस, ईमेल, ठीक है। और टेक्स्ट व्यू टू का हम एडिट टेक्स्ट टू का हम कर देते हैं एडिट, एडिट टेक्स्ट, उसके बाद हम कर देते हैं पासवर्ड इस टाइप से, ठीक है। उसके बाद ये करने के बाद हम इसमें हिंट में दे देते हैं इंटर पासवर्ड करके, इंटर पासवर्ड इस तरह से, और ऊपर में भी हम इंटर ईमेल, ठीक है। और यहाँ पे रजिस्टर करके इसका नेम दे देते हैं रजिस्टर, रजिस्टर ठीक है, और इसको हम स्टाइल में बोल्ड कर देते हैं थोड़ा सा, और इसका बैकग्राउंड कलर ब्लू कर देंगे हम, सॉरी टेक्स्ट कलर इस टाइप से, ठीक है। न्यू हेयर आप टाइप कर सकते हैं यहाँ इस तरह से, ठीक है। इस तरह से जो है हम टाइप करेंगे। ये नॉर्मल डिज़ाइन है गाइस। अगर मैं आपको दिखाऊं, थोड़ा सा एक व्यू दिखाऊं, व्यू पॉइंट दिखाऊं गाइस, एक मिनट गाइस, थोड़ा सा इसमें, हाँ, तो अगर मैं इसमें आपको दिखाऊं गाइस, यहाँ पे प्ले गूगल में जाना है, टाइप करना है सिंपल सा, हाँ, यहाँ पे एंड्रॉयड login सिस्टम डिज़ाइन इस तरह से टाइप कर सकते हैं आप। तो बहुत सारे इमेजेस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो बहुत सारे जो है इंटरफेस आपको डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है। जैसे कि ये आप देख सकते हैं, ये इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पे इस तरह से अट्रैक्टिव जो है आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद और भी बहुत सारे यहाँ पे हैं गाइस, जो कि आप देख सकते हैं और इस टाइप से आप जो है डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसको दिखा देता हूँ। सेम डिज़ाइनिंग करना चाहें तो सेम भी आप कर सकते हैं गाइस। यहाँ पे ये देख सकते हैं login पेज देख सकते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो हम यहाँ पे एक चीज़ और मैं कर सकते हैं हम यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं कि डोंट हैव एन अकाउंट आप टाइप कर सकते हैं, डोंट हैव एन अकाउंट, ठीक है, इस तरह से टाइप करके। और यहाँ पे रजिस्टर की जगह रजिस्टर नाम कर सकते हैं, अगर आप ये वैसे रजिस्टर भी चलेगा, ठीक है, ये कर सकते हैं। अब ये करने के बाद आप चाहें तो आप एक चीज़ और भी कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक लीनियर और ले सकते हैं इसमें, इसके अंदर ये login करके मैं दे देता हूँ, और यहाँ पे हम जो है फॉरगेट करके एक कर सकते हैं। यहाँ पे इसे लीनियर पे क्लिक करके ये हम जो है राइट साइड कर देंगे तो राइट साइड यहाँ आ जाएगा, और यहाँ पे हम जो है कर सकते हैं, कर सकते हैं फॉरगेट, फॉरगेट करके हम पासवर्ड, फॉरगेट पासवर्ड जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है फॉरगेट योर पासवर्ड, इस तरह से आप जो है टाइप कर सकते हैं ताकि आपको जो है अच्छा डिजाइनिंग कर सकते हैं।
ठीक है, इस तरह से आप क्लिक कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे डिज़ाइन जो है किया गया है। ठीक है, तो हम इसका जो है एक मिनट पैडिंग जो है काफ़ी ज़्यादा है, तो हम यहाँ पे टॉप का पैडिंग जो है कर देंगे ज़ीरो, और इसका भी हम बॉटम का पैडिंग कर देंगे बॉटम ज़ीरो इस तरह से, और टॉप भी ज़ीरो। ठीक है, इस तरह से। और इसका बैकग्राउंड कलर जो है हम बैकग्राउंड भी सेट कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। हम बैकग्राउंड, चलिए हम बैकग्राउंड सेट कर देते हैं। टेक्स्ट का कलर सही है, हम बैकग्राउंड में यहाँ पे सिंपल सा है, क्या करेंगे बैकग्राउंड में हम कर देंगे वाइट, इस टाइप से वाइट भी कर सकते हैं, बैकग्राउंड वाइट कर सकते हैं गाइस आपको यहाँ पे। ठीक है, और इस तरह से बैकग्राउंड वाइट कर दिया है हमने। उसके बाद अब जो है हमारा इमेज है तो मैच पेरेंट भी कर देते हैं हम इस बटन का, और ये हम जो है थोड़ा सा इसका डिज़ाइन पे डिपेंड करता है गाइस आप कैसा डिज़ाइन करते हैं। तो ये हमारे इस तरह से डिज़ाइनिंग जो है हो गया। नीचे का जो है इस लीनियर पे क्लिक करेंगे, इस वाले लीनियर पे, ठीक है, और इस पे क्लिक करने के बाद जो है हम यहाँ पे मार्जिन में बॉटम मार्जिन को हम कर देते हैं ट्वेंटी, ताकि जो हमारा ये login बटन है वो नीचे आ जाए थोड़ा सा। ट्वेंटी नहीं तो आप थर्टी भी कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे आपको जो है डिजाइनिंग के आपके हिसाब से आप डिजाइनिंग यहाँ पे कर सकते हैं। हम नॉर्मल डिजाइनिंग यहाँ पे कर दिए हैं आपको दिखाने के लिए। चलिए मैं इस डिज़ाइन को एक बार व्यू कर लेता हूँ, देख लेता हूँ कि कैसा हमारा जो है डिज़ाइन हुआ। उसके लिए हम क्या करेंगे कि हम चलिए हम नॉर्मल सा क्या करते हैं कि होम पे होम पे बटन होगा तो एक बटन हम ले लेते हैं जिसका नेम रखते हैं login करके, ठीक है। हम इसे बाद में हटा देंगे, फ़िलहाल हम login करके ऐसे ही सिर्फ टेस्टिंग पर्पज़ के लिए हम रख रहे हैं। login करके एक बटन है, तो इस बटन पे क्लिक होगा तो क्या होगा, इवेंट में जाएंगे और व्यू में जाएंगे और यहाँ बटन हमारा शो हो रहा है जो हमने लिया। यहाँ पे क्या करेंगे, इंटेंट कंपोनेंट को हम यूज करेंगे, तो एड कंपोनेंट पे क्लिक करेंगे और इंटेंट वाले सेलेक्ट करेंगे इस तरह से और इसे ऐड करेंगे, ठीक है। इस इंटेंट को ऐड करने के बाद यहाँ पे इस तरह से हम स्टार्ट कर देंगे।
इस तरह से, और ये login वाले पेज में ले जाएंगे हम, ठीक है, इसे बस। तो हम इसे चलिए हम इस पेज को जो हमने डिज़ाइन किया है login वाले पेज को, वो हम व्यू करके देखेंगे कि हमारा डिज़ाइन जो है कैसा हुआ है login. यहाँ पे थोड़ा सा बटन का टेक्स्ट जो हमें छोटा लग रहा है तो हम इसे बड़ा भी कर सकते हैं इस टाइप से कुछ, ठीक है। और यहाँ पे जो है बैकग्राउंड कलर भी आप चेंज कर सकते हैं एज़ पर योर रिक्वायरमेंट। तो हम चलिए इसका बैकग्राउंड कलर जो है हम जो है ये रख देते हैं और इसका जो है हम टेक्स्ट का कलर जो है वाइट कर देते हैं इस तरह से, ठीक है। चलिए हम ये छोटा सा डिज़ाइन किए हैं गाइस, आप जो है अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हैं। यहाँ पे हमने डिज़ाइन किया है और ये डिज़ाइन इसलिए किया है क्योंकि आपको पता चल सके कि डिज़ाइनिंग login पेज ऐसे करते हैं। और आपको पता होगा पहले से, लेकिन मैं आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ, सारा कुछ स्टार्टिंग से बताऊँगा ताकि कोई भी दिक्कत नहीं आए। तो आप वीडियो में बने रहिए, हालांकि वीडियो बहुत ही लंबा होगा, सारे पार्ट को देखें और समझें। मैं बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ होते हैं जो मैं प्रोसेसिंग होते वक्त, जैसे अभी कंपाइलिंग हो रहा है तो इस टाइम मैं बताता हूँ, तो ये सब भी आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है पॉइंट्स को। हालांकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, लेकिन ये सब वीडियो मैं आपको पार्ट बाय पार्ट इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप ज़्यादा इरिटेट ना हो और जितना वीडियो देखें, जितना सीखें उतना ही सीखें, और बाकी बाद में आपको जो भूले ना, जो भी सीखें इतना ही सीखें, एक दिन में आप इतना ही सीखें काफ़ी। एक दिन में अगर आप बहुत सारा सीखने के लिए खोजेंगे तो यहाँ पे हो सकता है कि आप भूल जाएं और बार-बार आपको वीडियो देखने की ज़रूरत पड़े। तो आप वीडियो को जितना देखते हैं उतना देखिए, कंप्लीट वीडियो को देखिए ताकि आप पॉइंट वाइज जो है समझ पाएँ गाइस। यहाँ पे मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि मेरा मकसद ये नहीं बना देना एप्लीकेशन, समझाना भी मकसद है यहाँ पे एक्सप्लेन करना। यहाँ पे देख सकते हैं अट्रैक्टिव ये आ गया, होम पेज में आएगा। अब हम इसे क्या करेंगे कि थोड़ा सा बटन पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं ये हमारा जो है इस टाइप से जो है शो हो रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे हमारा जो है कुछ भी टेक्स्ट जो है टाइप कर सकते हैं, कुछ भी ईमेल आईडी जो है टाइप कर सकते हैं। फॉरगेट का बटन हम यहाँ पे जो है डिज़ाइन करेंगे थोड़ा सा। अब यहाँ पे हम एक चीज़ देख लेते हैं, ये जो है हमारा पेज जो है हम इस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से जैसा चाहे वैसे जो है डिज़ाइनिंग यहाँ पे कर सकेंगे गाइस। यहाँ पे कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगा। हम ग्रे कर देते हैं इसका कलर, थोड़ा सा ये ग्रे कर देते हैं दोनों का कलर गाइस यहाँ पे।
सेकंड वाला कर देते हैं या फिर ई ई वाला कर देते हैं, ई करके नहीं सेकंड ही रहने देते हैं। हम्म, ये सही रहेगा, ये ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे इसको जो है कलर ठीक कर देते हैं इस तरह से, तो ये कलर जो है काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ जाता है गाइस। यहाँ पे यही रहने देते हैं इस टाइप से गाइस। तो ये हमारा जो है थोड़ा सा, आप चाहें तो यहाँ पे एक बटन जो है बटन मटेरियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए मैं इसको यूज करके देख लेता हूँ एक बार। इस बटन मटेरियल का नेम मैं दे देता हूँ login बटन, login करके, ठीक है। और इसका बैकग्राउंड कलर आप जो है ग्रीन कर सकते हैं अपने हिसाब से इस तरह से, और टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, टेक्स्ट स्टाइल को चेंज भी कर सकते हैं और इसका वाइट कलर भी कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर वाला हम जो है डिलीट कर देते हैं और अब देखते हैं हम इसे रन करके कि कैसे आता है। मैं थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ वीडियो को, या फिर आपके सामने मैं रन करता हूँ। अगर कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो मैं आपको लाइव जो है यहाँ पे दिखाऊंगा। वीडियो हालांकि लंबा हो जा रहा है, लेकिन मैं आपको process by step by step इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए फ्यूचर में। कभी भी आप जब भी एप्लीकेशन बनाएं तब आपको जो है क्लियर जो है कंसेप्ट जो है क्लियर रहे, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए। अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रहा है आप कमेंट में हमें बता सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं वो जो है एक्सप्लेन कर दूंगा और वो जो है सॉर्ट आउट कर दूंगा। तो आपको ये सब ध्यान रखना है। बटन को डिज़ाइन करने के लिए बटन मटेरियल का इस्तेमाल कर सकते हैं, मटेरियल बटन वाले को, तो ये जो है काम करेगा। आप उसके जगह कुछ और दूसरा वाला बटन, नॉर्मल जो बटन है वो भी यूज कर सकते हैं, कोई भी इसमें इशू नहीं आएगा, आप इजीली जो है यूज कर पाएंगे गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा डिज़ाइन जो है अभी डिज़ाइन हम कर रहे हैं। उसके बाद हम जो है बैक एंड प्रोसेस चलेंगे। अभी front end front end process जो हम कर रहे हैं, तो यहाँ पे कोडिंग भी सीखेंगे। चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ इसको। ये यहाँ पे ओपन हो गया ये एप्लीकेशन हमारा, और यहाँ पे बटन पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा डिज़ाइन जो है हमको देखने को मिला है एक थोड़ा सा। अब और भी इसमें जो है डिज़ाइन वगैरह कर सकते हैं, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में ये भी करेंगे गाइस। वो भी मैं आपको सिखाऊंगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है, ठीक है। तो फ़िलहाल हम इतना ही रहने देते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।